सबी सात्योग नमस्कार इस वक्त एक और वड़ी विहेदी दर्दनाक ताजा खबर सामनारी है इस वड़ी दुरुगटना ने पूरे देश में कोहिरा मचा दिया है प्रधान मंतिरी नरेंदर मोदी और ग्रह मंतिरी अमिसाय ने भी गहरा सोग विक्त किया है इसका लाबा प प्रितकों के परिजनों के लिए दो दो लाक रुफे और गहलों के लिए 50,000 रुपे की वीतिय साहिता का वी एलान किया है हम आपको बताना चाहेंगे इस बड़ी भायनक दर्दनाक हादसे में करीब 26 लोगों के जान जाने की खबर सामनारी है 26 लोग है इस बड़ी चलिए क्या पूर मामला देंगे इस खबर के बारे मापको शंपूर जानकर विस्तार से दरसले घटना महराष्ट के बुल्डा नामें शुक्रबार देर रात करीब देड़ बजे के आसपास हुई है पताए जारा है नागपूर से पूने जारा ही बस का अचानक टायर फट जाता है टायर फटने की बज़े से ये बस एसंतुलन हो जाती है ड्राइवर अपना एसंतुलन खो देता है पहले बस है जो खंबे से टकराती है और इसके बाद सड़क पर वने डिवाइडर पर चड़ जाती है डिवाइडर पर चड़ने के बाद बस पलट जाती है लेकिन उन्हें बहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलता है। जैसे यह बस पलटती है तो उसके डीजल टैंक लीक हो जाता है। डीजल बहर की तरफ हाता है और बस पलटने की बाज़े से चिंग्यारिया निकलती हैं तो वह डीजल उसको आग पकड़ लेता है। डीजल में आग इस बस में शो टीष सवारियां थी जिसमें से आठ सवारियां सीशा तोड़कर वहरा जाती हैं जैसे यह अजुआ अग निकलती हैं ऐसे में वह आग धीरे धीरे टैंक तक पहुंच जाती है और फिर होता एक बहायानक बिषपोर्ट जैसे ये बिसपोर्ट होता है तो पूरी बश तुरंत एक आग के गोले में तबदील हो जाती है बाकी सवारियों को तो निकलने का मौका ही ने मिलता है और यहां पर 26 सवारियों उस बस के अंदर जिन्दा जल जाती है इस बड़ी घटना ने पूरे देश में कोहरा मचा दिया है दोस्तो मरने वालों के पृति संतावना जरूर आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर उनकी आत्मा को सांती के लिए भगवान से प्राथना जरूर करें मुलधाना के एचपी सुनिल कडोसन ने बताया कि हाथ से में बस का ड्राइवार और कंडेक्टर दोनों ही बच गए हैं जिनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया है तरसल टायर फटने के बाद ये हाथ सा हुआ है और बस में आग लग गई और आग डीजल के टैंक ने पकड़ ली जिसके बाद करीब 34 यात्री जो इस बस में सवारते उनमें से 26 यात्रियों की चल कर मौत हो गई है इस बड़ी घटना ने पूरे देश में तो कोहरा मचा हुआ है रास्टपटी पिर्धान मंत्री मुख्य मंत्री और ग्रह मंत्री शवी ने गहरा सोक व्यक्त किया है